नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, आज की जो खबर है वो निकलकर सामने आ रही है चीन से। दरअसल चीन बहुत ही ज़्यादा भड़का हुआ है और चीन के साथ साथ ही जो चीनी मीडिया है उसे तो ऐसी मिर्ची लगी हुई है कि पूछे मत। और जो निशाना है चीन का वो है भारत और रूस पर। आप कहेंगे कि पिछले एक महीने में तो ऐसा कुछ हुआ नहीं है, ऐसी कौन सी भैंस खोल ली भारत और रूस ने चीन की जो चीन भड़का हुआ है और जो चीनी मीडिया है वो बिना पानी के मछली जैसे तड़प रही है। मैं आपको बताता हूं बहुत ही डिटेल से। दरअसल आप सभी लोग जानते हैं कि भारत पिछले एक साल से लगातार चीन को घेरने की कोशिशें कर रहा है और इसी कोशिशों में सबसे अहम है कि जो चीन के पड़ोसी देश है, खासकर कि ऐसे देश जो चीन से दुश्मनी रखते हैं, जैसे कि फिलीपींस हो गया, वियतनाम हो गया, इन्हें मजबूत करना, इन्हें नए नए हथियार देना ताकि ये चीन को तगड़ी चुनौती दे सकें और भारत का काम चीन के खिलाफ और आसान हो जाए। तो इन्हीं में सबसे बेहतरीन हथियार आता है ब्रह्मोस मिसाइल। दरअसल भारत फिलीपींस और वियतनाम के साथ पिछले दो सालों से लगातार ब्रह्मोस को लेकर बातचीत कर रहा था। दोनों देश भी चाहते थे कि उनके पास ब्रह्मोस जैसी दुनिया की सबसे बेहतरीन क्रूज मिसाइल आ जाए ताकि चीन उनके इलाके में फटकने की कोई हिमाकत ना कर सके। तो ऐसे में दोनों देशों ने भारत से संपर्क किया था और तभी से दोनों देशों के बीच में डील को लेकर बातचीत हो रही थी। और पहली कामयाबी भारत को मिली है फिलीपींस के साथ। भारत और फिलीपींस ने अभी पिछले हफ्ते ही एक डील साइन कर ली है, ऑफिशियल डील साइन हो गई है कि भारत यहां पर बेचेगा फिलीपींस को ब्रह्मोस मिसाइल। और इस सौदे से सबसे बड़ा खतरा था चीन को, क्योंकि चीन के जो कोस्ट गार्ड हैं वो लगातार इन्फिल्ट्रेट करते हैं फिलीपींस की समुद्री सीमा को, क्योंकि वो जो फिलीपींस का समुद्री इलाका है उसे दक्षिण चीन सागर का हिस्सा मानते हैं और दक्षिण चीन सागर को अपना हिस्सा मानते हैं। तो ये कारण था। ब्रह्मोस के आने के बाद इनकी गुंडागर्दी चलने वाली नहीं है, क्योंकि अब ये अगर फिलीपींस की समुद्री सीमा में घुसेंगे तो ब्रह्मोस इन्हें पटका देगी। तो ऐसे में ब्रह्मोस का फिलीपींस जाना इनके लिए एक बड़ा खतरा है। हालांकि अब आप कहेंगे कि चलिए जो भड़क रही है चीनी मीडिया और इसके अलावा चीन की जो सरकार है वो तो भारत पर भड़कनी चाहिए, रूस पर क्यों भड़क रही है, उसका कारण बताता हूँ। देखिए, जो ये सौदा था लगातार दो सालों से हो रहा था, ऐसा नहीं कि कोई लुका छुपी बात थी, बिल्कुल खुलेआम तौर पर भारत बात कर रहा था। चीन ने सोचा कि अगर ये ब्रह्मोस मिसाइल उसके आसपास आ गई तो उसके लिए खतरा है। ऐसे में उसने पूरी कोशिश करी कि इस सौदे को रुकवाया जाए और चीन ने इसके लिए इस्तेमाल किया रूस को, क्योंकि जो ब्रह्मोस मिसाइल है उसमें उनचास फीसदी हिस्सेदारी रूस की है, इक्यावन फीसदी भारत की है। तो चीन ने रूस से कहा कि जी आप जो ब्रह्मोस का एक्सपोर्ट का जो सौदा है उसे रुकवा दीजिए, लेकिन रूस ने साफ इनकार कर दिया, क्योंकि देखिए रूस को भी पैसों की ज़रूरत थी। रूस की जो हालत है, इकोनॉमिक हालत काफ़ी ख़राब है, ऐसे में उसके पास कहीं से भी पैसा आता है तो ये उसके लिए अच्छी बात थी। दूसरा, अगर रशिया यहाँ पर रोकता इस डील को तो फिर भारत यहाँ पर रूस से भविष्य में कोई हथियार खरीदने वाला नहीं था। ऐसे में रशिया ने नहीं रोका और फिलीपींस के साथ ये सौदा हो गया और अब उम्मीद है कि वियतनाम के साथ भी जल्द ही अगले कुछ महीनों में सौदा हो जाएगा। वियतनाम तो बिल्कुल ऐसा मानकर चलिए कि चीन के सर पर ही बैठा है, वहां पर ब्रह्मोस तैनात हो गई तो चीन की लंका लग जाएगी। और इसी को लेकर जो चीनी मीडिया है वो भड़का हुआ है भारत पर भी और रूस पर भी, और रूस पर इसलिए खासकर कि रूस यहाँ पर मदद कर सकता था चीन की, लेकिन उसने नहीं की। हालांकि मुझे अभी इंतजार है वियतनाम के साथ होने वाली ब्रह्मोस डील का, क्योंकि वो तो बहुत ही स्पेशल होने वाली है। आप देखिएगा कि जब वो डील होगी ना, चीन ऐसे तड़फेगा जैसे बिना पानी के मछली तड़फती है ना, क्योंकि कर तो वो कुछ पाएगा नहीं, लेकिन ब्रह्मोस उसके जो ज़्यादातर आबादी वाले शहर है वहाँ पहुँच जाएगी, खासकर कि हांगकांग के पास में, जो सबसे स्पेशल चीज़ होने वाली है। तो क्या आपको भी वियतनाम ब्रह्मोस डील का इंतजार है? कमेंट करके जरूर बताएगा, वीडियो को शेयर भी कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you for watching video.